प्यारे बच्चों आज हम लोग देखेंगे एलेक्ट्र स्टाटिक का पार्ट टू में एक नया टॉपिक लेकिन उससे पहले एक छोटा सा प्रॉब्लम हुआ था लास्ट वीडियो में जिसमें हुआ यह था कि आपका जो डारेक्शन अफ्लेक्रिक फिल्ड है वहाँ पी थो तो पहरे ज़्यक्ता देख लेते हैं एक्चंश्ली महाँ था क्या शीलिवहन कि वहाँ पर क्या था कि रिंट्रेक्ट्र फिल्ड हम लोग जानते किसी बुर्ट्र होता है तो उसमें इसकम और दो पर रेक्षिन पड़़ रहे थे अगर यह चार्ज पॉजिटिव चार्ज हैै तो इसका फिल्ड और क्रियेट होगा लेक्ति यहां तक कि उसकेबाद आप यह एक पॉइंट से करते ह rätt!' अच्छा इस पॉइंट पर फाउंड फाइंड आउट करेंगे वह पॉइंट पर क्या करते हैं लोग एक यूनिट पॉजिटिव चार्ज लाते हैं याद देखिए बहुत इंपोर्टेंट बात है कि कभी भी किसी भी चार्ज के चारों तरब जो फिल्ड बनता है उस फिल्ड का अगर आपको स्ट्रेंथ इंटेंसिटी अगर आपको पता लगाना है तो वह सबसे पहले किसी पॉइंट का होता है एक पॉइंट सबोच कर लिए इसमें बहुत सारा पॉइंट हो सकता है कहीं कभी आप निकाल सकते कि एक पॉइंट का होता है वह जो पॉइंट का छॅश् कर्छा करते हैं तो यहां पे जो इलक्टरिक लोगा वह कैसा बटती दिखिए आपको बता चुक कि एंग мои जो अधरी ही होता यह जिदर फोर्स का डारेक्शन होता है जिदर फोर्स का डारेक्शन होगा उधर ही डारेक्शन इलेक्ट्रिक फिल टेंस्टी का ही वह का भी होगा इसका यह मतलब कि अगर यह चार्ज क्यों है और यह अगर चार्ज एक यूनिट चार्ज है तो यह पॉस्टिव और यह पॉस्टिव है तो यह क् बन जाएगा उधरी बन जाएगा इसका मतलब कि अगर चार्ज पॉजिटिव है तो उसके का रणर किसी पॉइंट पे जो घोता है इलेक्ट्रिक फिल्ड इंटेंसिटी होता है उसका डारेक्सामीसा बाहर की तरफ होगा अवे अगर हमारे पास एक चार्ज होगा और वो नेगेटिव चार्ज है सपूज करते हैं तो उसका यह फिल्ड बनेगा अच्छा यह अगर पॉइंट यहां लिए सपूज करते हैं फिर से एक यूनिट चार्ज लाके रखते हैं आप यहां पर चार्ज होगा यह चुकि नेगेटिव चार्ज है और यह क्या आपका पॉस्टिव चार्ज है यह उसको क्या करेगा करेगा क्यों क्यूंकि यह नेगेटिव चार्ज हो रही क्या पॉस्टिव चार्ज अट्रक्ट करेगा जब अट्रक्ट करेगा तो फोर्स कहां बन गता है तो उसके ऐस्पेस में जो फृंट किसी पॉइंट का अगर चार्ज पॉस्टी भोगा तो इलेक्ट्रिक टारेक्शन के अगर नेगेटिव और तरफ ठेक है और अगर चार्ज नेगेटिव हो तो यह अंदर के तरफ तिल्कु बाट तो सिंप्ली ये बोल सकते हैं कि ए अगे बढ़ते हैं और एक और देख लेते हैं उसी वीडियो में थोड़ा सा छूड़ी या था वो लास्ट में एक और था कि अगर कोई चार्ज पार्टिकल किसी एलेक्टिक फिल्म में रखा रहे तो पर फोर्स कितना लगता है तो रही वो देख लेते हैं for some experienced by a charge इन आगी वैं एक टुल्ड के टार्ट करता कि फोर्स एक्स्प्रियेंस फायर चार्ज एक चार्ज आपके पास से ठीक वो चार्ज जो है उस पे कितना फॉर्स लगेगा कहां पर इन गिवन एलेक्ट्रिक फिल्म अतलो कि कोई चार्ज होगा उसका एक एक लेक्ट्रिक ह maior चार्ज लाइसे बन जो कोई चब्स बना हुआ है उसमें चायच पार्टिकल है ठीक एक चायच पार्टिकल क्यूंट ठीक है अब यह चार्ज पार्टिकल अगर क्यों किसी पॉइंट पर रखा हुआ यह पुरा फिल्ड में इलेक्ट्रिक फिल्ड कितना है यह तो इस फोर्स कितना लगेगा तो मुझा जानते हैं एफ इकॉल टू कितना होता है एफ अपॉन क्यों पड़ चुके है एकॉल टू अगर किसी उलेक्ट्रिक फिल्ड में कोई चार्ज में तो बढ़र यह जीवन और यह निकाल सकते हैं इसका मतलब किकी चार्ज पार्टिकल पर फोर्स कितना लगेगा एफ लगेगा मतलब कितना तो इसका मतलब कोई भी चार्ज पार्टिकल जिसका वैलू कुछ दिया तो यह वह लोग अब नेक्स टॉपिक जाओ आपका जो था जो साउंड फोड़ा गड़बड हो गया था वह आपका क्लियर हो जाता है ठीक है तो हम लोग अब नेक्स टॉपिक देखते हैं क्या इसका वह जागा आपका इलेक्ट्रिक डाइपोल और वहां से स्टार्ट अच्छा उसी में एक डाइमेंशन जो रहा सथा डाइमेंशन में अगर कुछ आवाज खराब हो गया होगा तो जो दाम इंशन भी आप देख सी सकते हैं डाइमेंशन और अगर डामेंशन आपको चाहे तो आप एक फर्मुला जानते हैं एक वाल टूटु कितना एफ पॉन क्यों किसी का भी डाइमेंशन लिखने कर्यां पहती चाहिए अगर डामेंशन आप का लिखना चाहते तो एफ का डामेंशन चाहिए और क्यों आपको पता एफ का डामेंशन कितना होता है म L T minus 2 divided by कितना हो जाएगा इसका 80 हो जाएगा zara solve करेंगे तो कितना हो जाएगा M थो ठीक है L ठीक है यह T देखें नीचे है यह उपर जाएगा तो कितना हो जाएगा T minus 2 है यह उपर चल जाएगा तो minus 3 हो जाएगा ओर यह कहाँ अपगा A उपर जाएगा तो मारे समय है अम ठीक है है ल कि उपर उन उन पर चला गया तो निच्हे पॉजिटिव में था यह उपर चला गया तो मÁनिस 1-2 मार उपका कि मन सी आपका यह उपर चला गया थो एंवर्स मतलtså कि एलेक्ट्रिक डाइपॉल यह आपका जैक बोड में आ चुका है प्लस सीवी एसी में भी आ चुका है तो यह इंपॉर्टेंट टॉपिक है यह इंपॉर्टेंट है ठीक है यह जितना भी टॉपिक पढ़ाएंगे यहां से लेकर लगातार सब इंपॉर्टेंट है ठीक है ए यह मतलब क्यों हो यह को ढня मतलब क्या हो जाएगा दो और छोर पुर्ट हो इसलिए फुछ और किसका दो चार्ज गा लेक्तिक मतलब चार्ज मसलों की दो चार्ज कहता है कि सपोचकरें कि एक Online है और एक पॉइंट यहां है ठीक है अगर यह दोनों पॉइंट पे सब पूज करो यहां एक चार्ज है क्यों और यहां भी चार्ज कितना है क्यों बट क्या है एक नेगेटिव में और यह क्या है पॉस्टिव में इस पॉयंट फेलों के बेच्राइब अम यहाँ मैंने चार्जोर्ण में चार्ज हो और दोनों आ माउंट सेमिंओ और यह बीच में कुछ डि Indile años यह जो डिस्टेंस और कैसा डिस्ट kitty के आप तो ये जो आप शिस्टम देखरे है यह तो यह डोनों चार्ज का इसको प्लेंगा इसको बिलेंगा डाइपूल कैसा एलक्रिक और दैपूल दो चार्ज का एक पोल बना दिया ठीक है इलेक्ट्रिक डाइपूल हो गया अच्छा इसमें एक चीद धान देंगे यह जो आप देख रहे हैं यहां सी लाइन देख रहे हैं इसमें बीच में एक सेंटर हो जाएगा ओ जिसको हम लोग डाइपूल का सेंटर भी कह सकते हैं सें सेंटर करता आप क्या लेते हैं रहे हम इलिए लिए टोटल लिस्टेंस कितना हो जाएगा कि इतना हो जाएगा इसना हो जाएगा st Cliff etto में दो चारज दोनों का वैल्यू क्या होना चाहिए और दोनोंне चाहिए और दोनों एक दूसर्य डीश्टेंस होते हैं रुख ग क्या और इस्सिस्टम को मैं लोग क्या बोलते हैं यागतीक ड्यपॉल करें यह सेम चीज more आपको chemistry में भी देख चुके होंगे एलेक्टिक डाइपोल तो यहां भी आपका क्या है एलेक्टिक डाइपोल एक्टिक डाइपोल जो है वो जेनरली आपको chemical compounds में दिखेंगे ऐसे तो हर molecules लगवा क्या होता है आपका एलेक्टिक डाइपोल करता है इस एक्जामपल के लिए एसल देख रहे होंगे हैं यह यह क्लोरीन हो गया यह फॉस्टिव चारज होगा इसका यहां रेडियस हो जाएगा और इसका रेडियस हो जाएगा ठीक है तो इसके बीच का डिस्टेंस हो जाएगा कुछ होगा ऐसे बहुत सारे होंगे जो डाइपूल अपका बनाएंगे ठीक है अ चार्पा अचा फोस्तिव लेसकते हो नेगे और ले सकते हो नगईετε ले यहां लिखा हुआ है लेकिन क्या है क्या जरूरी है कि आप नेगेटिव यहीं लिखें क्या यहां नहीं हो सकता अच्छा यह यहां अगर हो जागा तो क्या प्रॉब्लम होगा तो यह चीज़ को ध्यान दिजेगा ठीक है सोच के रखेगा हम अगला वीडियो में इसको कियाव कुछ है एलम्हाल क्या हैं तो इसका बना सकते हैं कि और है इतीज को लिटीज सीस्टम Gal fragrance है कि यह तो इससितविज सीस्टम यह सिस्टम यह सिस्टम है शिस्टम अंध्सिट पूश्य वह अहीं है शथा अध्तिरैस विख जीन यहता परति पructured लिखेंग मिलताःक अग्छ इस एक सिस्टम है किसका दो इक्वल बट आपोजिट क्या चार्जेश का जो की एक दूसर क्या होते हैं कितने फाइनाइट डिस्टेंस पर ठीक है तो यह होगा आपका एलेक्टिक डापूल तो एक ऐसा फिगर यह बना लेंगे डिफेसल लेंगे और यह आप फिगर यहांको उतार देंगे सबसक्राइब कीजांपल के लिए आप देखिए ऐसटू और है यह एले ले लिए एसा कई हो ठीक है बात में जब पोलर मॉलिक्ल नन पॉलर मॉलेक्ली पढ़ाएंगे तो और डिटेल से इसको बताएंगे ठीक है तो यह आपका definition हो गया किसका electric dipole का ठीक है class 12 के लिए काफी है इनफ है लेकिन क्या है कि थोड़ा सा उपर का लेवल का आप नीट और यह मेंस का देखना चाहेंगे एडवांस का देखना चाहेंगे तुझके लिए थोड़ा सा और एडवांस तरीके से उसको बताया जाएगा लेकिन वह अभी 12 के लिए काफी है ठीक है नेक्स्ट टॉपिक पर आते हम लोग अगर आप जानकारी हो चुगा उसको कौन मेजर करेगा तो एक नया टॉपिक पढ़ते हैं अलागी इतना आसान चीद नहीं है कोई भी टॉपिक अगर आपका एराइज होता है तो उसका कोई ने कहीं से उसको लाया जाता है बहुत लोग को देखते हैं क्या जो पढ़ाते तो डरेक्ट क्लिक देते हैं और क्या स्टार्ट करते लेकिन ऐसा नहीं है हर टॉपिक में कुछ ना को चीपा हुआ है कहीं नह आपका इनफ है ठीक है लेकिन थोड़ा सा और एडवांस अगर आपको चाहिए तो एक नया स्रीज हम ला रहें जिसमें सिर्फ हम नीट और जई मेंस इसी पर फोकस करेंगे मतलों यहां से बिल्कुल डिफरेंट होगा वहां पर डिफरेंट होगा मतलब हम मिक्सप नहीं कर लेकिन उसमें आपको नुमेरिकस बहुत ज्यादा हो जाते हैं और बहुत कंसेट चाहिए उसके लिए तो उसके लिए अलग वीडियो लगेगा तो उसमें सारी चीजे किलियर होंगे ठीक है तो फिर आपको वहां पर बहुत ज्यादा जंकारे दिया जाएगा यह बड़ा स सब्सक्राइब धैब करता है अच्य इसका इसकाद आपके चाहँ में जो आएगा यह बहुत इंप्ॉर्टेंट डिकेड डिफाइब दैपोल मुमेंट को डिफाइन करने अपके इचाइब टीक है तो क्या होगा सका अजैंग सावर शार चेस्थ 006 it is defined as the as the product of product of magnitude magnitude of either charge and dipole length and dipole length कैसे define कर रहे करता है it is defined as the product of magnitude of either charge and dipole length कहता है कि अगर हमारे पास एक dipole है अगर हमारे पास एक dipole है minus q और plus q ठीक है यह a पे और यह बी पे ठीक है यह हमारा अगर यह बीच में अगर यह हो जाएगा तो यह भी हो जाएगा तो टो टोल डिस्टेंस कितना हो जाएगा टूए अगर आपको डिफाइन करना है एलेक्टिड डाइपूल मुमेंट को तो कहता है कि यह एक क्या है एक राइतर भिच्थह चै क्रिके प्रोडक्ट है इसका प्रोडक्त किसका प्रोडम्ड एक उफ डिफाइस्टीव Moment रोंग के इसका तूडल पता इस जो और सब्सक्राइब करके है ईसको पी से रिणोट करते हैं कि इसको पी से रिनोट करते हैं तो पी तो कितना नोट और अच्छा आप देख रहा होंगे यह पी है यह क्यों क्योंकित यह अग्याय यह सक्लिदे फेक्टर को अगर कोई पीचीज बैटर वन्टिटिटी होगा एक डारिक्टीन होगा यह आपको मगनिट्यूड बता देगा और इसका अधिरेक्षण क्या हो जाएगा तो इसका डारेक्षण जो हो जाता है वो नेगेटीब टुप स्टीब होता है किसमें अधिसफ़ सक्टील अफ्याख ये लिख लिख सकते हैं पॉस्टिव नहीं सकता इसका बताएंगे जब नीट वाला से स्टार्ट करेंगे तो उसमें बताएंगे नेगेटिव पॉस्टिव रिखियो थी क्यों नहीं हो थिक है तो हम लोग क्या देखे लेक्टिट डैपल मुमिंट क्या है जिनरली अगर देखा जाए तो वो एक फॉर्मूला होता है तो इसको कैसे लोग डिफाइन कर गए डिफाइन करने के लिए यह प्रोड़क्ट है किसका यह दोनों में से कोई भी एक चार्ज ले लिए इसका मैगनिचूट ले लिए और उनके बीच का जो डिस्टेंस होगा ट्वेल उससे उसको मल्टिप्लाइ कर द कि सकते हैं यहां जाए यह वेक्तर खाल में तो तो वेक्टर से मल्टिप्लाइ करेंस क्या मिलेगा वेक्टर मुलेगा तो इस तरह स्याओ दिक एक्टिटर को एकडिटीटी अच्छा अब इसके बारे में यह हो सकता है कि इसका यूनिट भी होगा इसका डाम इंसन भी होगा ठीक है जिसका ज़रा यूट देख लेते हैं इसका यूट क्या हो जाएगा पी कई इसका एक बार काप्टल दो लोगा दो लिख सकते हैं ठीक है श्माल इपी ऐसा बहुत लोग लिक्वाद तय कि रटा गया जिन को रहता हूं लिख लेकिन इसन यह एक अब अब आपना बता दे देखिये अगर आपको आगे कुछ करना है जैसे कि नीट मेडिकल कुछ मत यह में इंजिनेरिंग में जाना या तो कहीं भी कुछ जाना है तो आपको एक बात का ध्यान देना है competition इतना ज्यादा बढ़ चुका है कि अब रटन्त विद्या से काम नहीं चलेगा रटन्त विद्या का यह मतलब हो गया कि रट के काम नहीं चलेगा जिंदिगी मासफल वही लोग हो जाते हैं जो रट के पढ़ते हैं रट के पढ़ना रटना भी एक तरीका होता है जैसे कि काम नहीं चलेगा आगे चलके कंपोडिशन इतना हेवी होने वाला है तो याद दखिएगा अच्छे से पढ़ने से काम चलेगा और यह 12 में आप पढ़ रहे हैं आगे चलके जितने भी जिनरल कंपोडिशन होते हैं जितने भी आते हैं सब में अब साइंस को ज्यादा सब्सक्राइब तो आपको यह बात को ध्यान देना पड़ेगा और अच्छे से पढ़ना पड़ेगा सिर्फ 12 ही आपको नहीं करना आगे चीजें देखना है तो रटना नहीं है ठीक है तो आप क्या करें कि कम से कम NCRT बुक मेरे पढ़ा दने के बाद मेरे लेक्शर देख लिजे अच्छे तरीके से और उसके बाद आपको लाइन टू लाइन पढ़े सिर्फ एंसी आटी पढ़ लें और जिसको एंसी आटी नहीं क्लियर हो पा रहा है तो फिर वो दूसरा किताब हम बताया थे एसल अरूड़ा उसमें एंसी आटी बेस्ट बेस्ट किताब लिखा किसी का ही विडियो उठाके देख लेंगे आपको इससे ज्यादा नहीं बताएगा तो आप निश्चीन तरहेंगे चीजें को लिए आपको जितना भी चीजी दे रहें सब बेस्ट दे रहें ठीक है तो हम लोग देख लेते हैं क्या इसका डाइमिंसन इसको स्मॉल पी और क चार्च के लिए कुलां मुं यह था और यह क्या हो उता है मीटर लोटा हो गया इसका इसका condone एक उडसरू inches कि चाँजllo क्या हो ज्हाएं इसका सीजस्य हुनध हो और यूनित होता है आपके two-way क्या होता है क्यानों यूनिट हो सकता है यह और यणा पूछ कि यह पूछ दिभाए भी क्कु GU टूण आ जाते है इसका डामेंड्स है इसका डामेंसन क्या हो जाएगा लिखना है तो डामेंसन आपको क्यों का चाहिए और डामेंसन किसका चाहिए आपको तू एक चाहिए चितना हो जाएगा इसका an baş दम एसनन एक्टी हो जाएगा और आपको पता है इसका और हो जाए का को काम होता नहीं कॉधित को त्रॉल टॉटल ये ती बता रहा है ल गाँ था टिक कैसे लिख सकते हैं a m not l do a लिख सकते हैं यह आपका डाइमेंजर्ण होनों घिसका तो तो एलक्रिक डायपोल मुमेंट का तो आपको इलेक्टिक डायपोल बन्विल्टा दीए ठीक है तो यह पिलिए ऐसा करते हैं एक दूनिम्रेकल इस फ़िए देख लेते हैं तो हमारा ज् एक कुश्चन इस पर देख लिएते हैं एलेक्ट्रिक डाइपोल एविंग तू चार्जेज प्लस 5 मिली कुलाम एंड माइनस 5 मिली कुलाम सेपरेटेड बाइब बाइब 0.2 मिली मीटर फाइड इट्स डाइपोल मॉमेंट क्या कहता है कुश्चन गोसाएपोश्चन आीड कि हमाएब कुश्चन के पास करते हैं कैसे दो छार्ज है ठीक है व्हए वह चार्ज कितना है 2 प्लस 5 मिली कुलाम को पता है दोनौ चार्ज बराबर होते हैं पस्दोनों का साइना को जिट होता है से 0.2 मिली मिली मीटराइब माः कि वेली लिखेंगे क्या दिया हुआ है तो आपको पता है कि SI में करते हैं तो सिर्फ पुलाम होना चाहिए लेकिन यहां मिली कुलाम लगा हुआ तापको मिली को convert करना पड़ेगा और कितना करना पड़ेगा टेंट पॉर मैनेस त्री लिखना पड़ेगा चुकि एक मिली इक टूर मैनेस कितना होता है ठीक है अच्छा अब जो यह है यहां focus करेंगे जो distance होता है जिसको लोग डाइपोल लेंद क्याते वो डाइपोल करेंगे टू को नीचे लिजएंगा ऐसा नहीं है पूरा डाइपोल का ही लेंथ टूए कहलाता है ठीक है और वो टूए का वैलू इतना दिया रहता है बास महीं आ गया इसको जड़ा सॉल्प करी कितना जगा 0.2 इंटू 10 to the power कितना माइनस 3 और क्या मीटर हो जाएगा अग माइनस अगया तो कितना नीचे टेन चल जागा तेन फिर उपर आए गार तो मीनस में आहिए ठीक है । अच्छा नाव आप फर्मूला जाते है कितना हो जाता है फॉर्मुला क्यों क्यों फो जाते है ट्वाट्यां पावर माइनस 3 इल टू जो एट एक टना करतें सू के फ तो सॉल्व करने पिकितना हो जाएगा फाइब कुलाम मीटर और यह क्या हो गया आपका आंसर हो गया मतलब कि वन अब यह माइक्रो कुलाम मीटर भी आप लिख सकते हैं आपका अंसर हो जाएगा ठीक है डारेक्शन के वाइब नेगेटिव फॉस्टिफ फिर से देख लिए चार्ज जाओ आओ फाइप मिली कुलाम आप फाइब मिली कुलाम सो कर लिया है फाइब टेन पावर मैस तरी कुला कितना हो गया इतना होगा इसका यह ठीक है अच्छा यह तो हो गया काफी आसान पूशन सिक जाम में जो कुशन आपका आएगा वह काफी इजी आएगा ठीक है एक कोशन वह ऐसा भी देखते हैं जो थोड़ा से डिफ्रेंट ठीक है अस्सिस्टम has two charges QA equal to 2.5 into 10 to the power minus 7 Coulomb and QB equal to 2.5 into 10 to the power minus 7 Coulomb located at points 0 0 minus 15 meter and 0 0 plus 15 meter respectively then find total charge of the system and dipole moment of the system है देखिए यह एंसाटी का कोशन है कहता है कि एक सिस्टम उसके पास दो चार्ज है एक है क्यों जिसका वैल्यू इतना दिया हुआ है और एक क्यों भी इसका वैल्यू इतना दिया हुआ है ठीक है लोकेटिड एट जो लोकेटिड है कितने पॉइंट से इतने पर और इतने पर ठीक है यह दो आपका पॉइंट दे दिया है यह क्या है आपको कोडिनेट है इतने इतने पर रिस्पेक्टिवली इस्पेक्टिवली का मतलग है कि इसका पॉइंट यह है और इसका लोकेशन य और दूसरा क्या निकालने बोल रहा है डाइपोल मुमेंट अब तर सिस्टम ठीके सॉल करते सको यह अन्सियाटी का कुशन है सबसे पहले आप देखिए कि आपका यहां एक कॉर्डिनेट बनेगा एक्स Y और जेट ठिक कि यह सेंटर हो ग ai यह ऐसा क्यों बना क्यूंकि आप देख यहाँ पर रहे संक यहां प्रणत दिया हुगा है एक्स वाई जॉड एक यॉग लेकिन आप देख ुआ कि ये देखिए इसको देखिए और इसको देखिए और इसको देखिए 008 मिला हुआ इसका मतलब ऑगर जट है तो जट की है नेगेटिव में नेगेटिव मतलब पीछे धिस दिए यह जाट पॉस्टिव अगर होगत ले नेगेटिव छाट के पीछे हो जाएगा call कि इसका मतलब के एक पॉइंट टेना ने शासित हैं । Holyase है इसका मतलब कि यहां को मिलेगा जो कितना हो जाएगा जिसमें एक सिए नहीं है वाई नहीं मैंने मैंस तक एक देखियाा prosti यह पॉसितिव हो जाए में यहां पर सब्सक्र 카ullen के लिक्ति और सीफेट में प्सक्राइब यहां करो चॉट रखा आनके सूर्च आज़ान के लिए क्यों को एक यह ट्न ही मिलाक्यों किकलो थेले तो तो पॉइंट फाइब इन्टू तो दी पावर माइनस सेवन कुलांब यह आपका सेंटर हो गया 000 ठीक है आप से क्या पूछ जाला है सबसे पहला क्या कि टोटल चार्ज कितना होगा सिस्टम का च्छा टोटल चार्ज कितना होगा आप यह देख सकते हैं टोटल चार्ज तो पहला प्रिका लितें टोटल चार्ज टोटल चार्ज कितना होगा कफो टूартल अ के ऐड़र चार्ज इंटू उनके वीच में ठीक है आइधर चार्ज दोने का कोई भी चार्ज उठा लेते हैं मतलब कितना टू पॉइंट वाइप इंटू तो दी पावर माइनस सेवन ठीक है और उनकी बीच का डिस्टेंस कितना हो जाएगा बता सकते हैं इनकी बीच का डिस्टेंज जला देखें यहां से हां कितना है 15 15 माइनस 15 का मतलब हो गया कि लोकिसे ने बता रहा है माइनस जाट पर है कितना होगा वह कितना होगा व्यकशत कितना हो गया शल्ब करते तो कितना जाएगा कि 7.5 यहां से पॉइंट अटाएंगे तो नीचे टेन आ जाएगा कैंसिल आउट हो जाएगा कितना बजाएगा 75 इंटू टू दिपार कितना माइनस 7 आपका क्या हो जाए कूलाम और मीटर अगर पॉइंट आप यहां डालेंगे तो कितना हो जाएगा कि 7 इंटू 10 पर कितना हो जाएगा यहां से पॉइंट है माइनस 6 हो जाएगा और सेंटिमीटर यह क्या हो गया आपका आंसर हो गया तो इस तरीके से कुशन हम लोग बना सकते हैं तो काफी असान एक फार्मुला सिर्व आपको मालूब होना चाहिए पीवल टू क्यू क्रूप में देगा यह जो कॉर्डिनेट क्रूप में देगा वह इस तरह सांट होगा यहां पर देख लिजेगा आप सेंटिमीटर मीटर देख लिजेगा अगर मेंटर मीटर होगा तो मीटर सेंटिमीटर होगा तो सेंटिमीटर ठीक है वह वह सिसाब से एंस्याटी में सें निकालने आप निकाल लेंगे तो इसका मतलब यह समझ हो आगे कि यह क्यों कि दोनों से वैल्या वाला होता है इसलिए टोटल 4-0 और उसका डायप ओल्मेंट आप फाइंड आउट कर सकते हैं अच्छा एक और कुशन देख लेते हम लोगे इसमें कि थोड़ा सा अच्छा जो आपका विडिकल या मेंस वगेरा में आया हो कोशन है वो देख लेते हैं इन सबसे डिफरेंट थोड़ा होगा वो कि क्याता है कि फाइंड डाइपोल मुमेंट फाइंड डाइपोल मुमेंट यहां पर यह जैसे सब पूछ करते ही यहां पर एक चार्ज है माइनस टू क्यों और चार्ज यहां पर आपका is the last Q और चार्ज आपका यहां है तो ब्लस कि ठिक है इसके बीच का ढिश्टेंच से ए और रिंज पीच का डिस्टेंच और एक provincius each angle is कि देखे आपको पता है कि कि डाइपोल कैसे बनता है इक्वल न पूजड चाहす低 εइक्वल एपके जिस्टेंस होना चाहिए तो अगर हम इसको अगर ऐसे लिख दे माइनस क्यूप और माइनस क्यूप तो एड करेंगे तो वापस इतना जाएगा अच्छा ये वाला और ये वाला एक डाइपूल formation कर देगा और ये दोनों मिलके अएख राइपूल फोर्मिशन कर देगा अज आपको पता है कि डाइपूल का जो डाइरेक्शन होता है उन नेगेटिव टू पॉस्टिव होता इसके लिए ऐसे हो जाएगा और इसके लिए ऐसे हो जाएगा ठीक है अच्छा माइनस क्यू प्लस क्यों डिस्टेंस कितना ए तो जितना मोमेंट यह होगा उतना ही मोमेंट यह भी होगा क्योंकि डोनों सेम है अ दोनों का result कहां मिलेगा करें बीच में सिमील लेगा यह जो रिजल्ट आपको मिलेगा यहीं आपको क्या मिल जागा डैपुल में टूटल वाला जो फाइड आउट करेंगे तो जब देखो अगर इसको लूग find out करते तो कितना हो जाएगा पी क्वड़ टू मतलब तोटल इकवल टू कितना हो जाएगा रूमूला और इक वल्ट जो पढ़ा करते हैं लोग रूट अंडर कितना हमें a square plus Vsin कितना फूट ए बी और कितना कॉस्ट फिता पड़ते थे तो इसका डाइपल मुईंट्ट कितना जाएगा पी इसका डाप्ल मेंट में जाएगा पी ठीक है तो तो रिजल्टिंट कर निकलेगा तो इसका डिरेक्शन ऐसे बीच मेहीर निकलेगा इनका एंगल भी देख लिए है ठीक है तो यह शुक्त का मैंनिटूड निकालें लिए थे में कर दो कितने हैं पीका स्व्य कोई восп लेस्सकेतनाओ Maps को सद्वर कम गेलो Вамिए थे थो स्वर्ब सेटना हो जाएक सबस्वर्णובों से मैने सबचेन वद्वेलिस्टम करेंक दो कितना है गितना हो जाएक इधर आपको यह मैनेस जाएका टूपी स्कु कोईयर मैनेस कितना पी प्सकोयर तो कितना जाएका प्रूट अंडर यह स्कार मतलब कितना अगया इसका मतलब जो रिजल्ट इनमेना टिक फिल निए डाइपल मोन निकला वो कितना इकला पी निकला अच्छा यह जो पी निकला इसको आप दूसरे तरीके से मिलिए सकते आपको पता है कि पी का वैल्यू कितना हो जाएगा पर च सब्सक्राइब कर सकते हैं इसका वैल्यू कितना हो जाएगा क्यों इंटू यह आपका आंसर हो जाएगा तो इस तरह का कोशन आपको देखने कर मिलेगा अच्छे एक्जाम में इस तो यह आपका समाप्त होता है डाइपोल मोमेंट मतलब पूरा डाइपोल एक्ट्री आपकोल का फिल्ड कैसा हो